Hey guys, welcome back to my channel Sadhanakirecipe. तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ Aalu chokha की रेसिपी, जो कि बहुत ही जल्दी बनके तैयार होता है और इसे बनाना भी बहुत ही ज़्यादा इजी है और इसे आप कई तरीके से यूज़ भी कर सकते हैं। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो मैंने यहाँ पे सारी चीज़ों को एक प्लेट में निकाल के रखा है। दो प्याज मैंने बारीक कट करके रख लिए हैं। मेथी के पत्तों को भी मैंने बारीक कट करके रख लिया है। पाँच छः लहसुन की कलियाँ मैंने निकाल के रखी है। तीन चार हरी मिर्च मैंने यहाँ पे बारीक कट करके रख लिया है और कुछ उबले आलू के छिलके मैंने यहाँ पे निकाल के रख लिए हैं। तो चलिए अब चोखा बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे मैंने गैस ऑन करके चढ़ा दी थी कढ़ाई। कढ़ाई में मैंने डाला है चार छोटे चम्मच तेल। तेल यहाँ पे अच्छे से गर्म हो चुका है। हम यहाँ पे डालेंगे सरसों के दाने। तो सरसों के दाने तड़कते ही हम यहाँ पे डाल देंगे मेथी के पत्ते। मेथी के पत्ते के बाद हम डालेंगे यहाँ पे लहसुन और हरी मिर्च। तो चलिए इसे हम थोड़ा सा फ्राई होने देंगे। फिर हम यहाँ पे डालेंगे बारीक कटा हुआ प्याज। प्याज डालने के बाद हम चम्मच चलाएंगे और सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो चलिए यहाँ पे हमने सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब यहाँ पे हम ढक्कन बंद करेंगे और इसे पाँच मिनट के लिए लो फ्लेम पे पका लेंगे ताकि प्याज सॉफ्ट हो जाए। तो चलिए यहाँ पे पाँच मिनट हो चुके हैं और आप देख सकते हैं यहाँ पे प्याज काफ़ी सॉफ्ट हो चुकी है। तो इस स्टेज पे हम डालेंगे मसाले। तो मैंने यहाँ पे डाला है आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर। यहाँ पे मैंने हरी मिर्च पहले से डाल के रखी है, इसलिए मैंने लाल मिर्च यहाँ पे कम डाला है। तो यहाँ पे लाल मिर्च के बाद मैं डालूँगी टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। तो चलिए नमक डालने के बाद हम चम्मच से इस तरीके से सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और बस यहाँ पे ढक्कन बंद करेंगे और इसे दो मिनट के लिए लो फ्लेम पे पका लेंगे ताकि मसाले अच्छे से घुल जाए। तो चलिए यहाँ पे दो मिनट हो चुके हैं और आप देख सकते हैं सारे मसाले काफ़ी अच्छे से घुल चुके हैं और प्याज के साथ मिक्स हो चुके हैं। तो इस स्टेज पे हम डालेंगे उबले हुए आलू जिसे हमने क्रश करके रखा हुआ था। तो चलिए आलू डालने के बाद हम यहाँ पे डालेंगे खूब सारा हरा धनिया। फिर अब चम्मच चलाएंगे और सारी चीज़ों को आलू के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो लो जी, यहाँ पे हमने सारी चीज़ों को आलू के साथ अच्छे से मिक्स कर लिया है, देख सकते हैं। तो चलिए इसे मिक्स करने के बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे ढक्कन बंद करेंगे और इसे दो मिनट के लिए पका लेंगे। तो लो जी, यहाँ पे दो मिनट के बाद आप देख सकते हैं आलू का चोखा पूरी तरह से बनके तैयार हो चुका है। तो मेरी रेसिपी आपको कैसे लगी फ्रेंड्स, अच्छी लगी होगी तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिएगा। देखिए ये बहुत ही ज़्यादा इजी है और बहुत ही जल्दी बनके तैयार हो जाती है। इसे बनाने में बिल्कुल भी कठिनाई नहीं होने वाली। तो जल्दी जल्दी जाइए और आलू चोखा बनाइए। तो मिलते हैं इसी तरीके की अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.